आप सभी का स्वागत है गन्य की ये सी ओ पंद्रा जीरू तैइस प्रजाति है हमारे कर सक समसुलहक जो परसपुर महड़ावर के रहने वाले हैं जनपत गोंडा के इनके द्वरा इसको लगाया गया है जो दूरी है आप देख सकते हैं साड़े चार फिट की एक सो पंद्रा जूरी इसलोन इसी प्रजाति के बारे में लोग का माल ना था कि वराइटी गिर जाती है जल्दी गिर जाती है और दूसरा ये मानना है कि अर्ली मैशुरिंग वराइटी है कि लेकिन इस प्लाइट को अगर आप देखिए तो इसकी बंधाईji समय से इनकर देए गई और बन्धाई करने के बाद दो लाइनों को मिला करके फिर से बन्धाई करती गई है बीच में नाली बना दी गई है जिसमें अगर बारिस होती है तो जो ज्यादा पानी आता है वो केवल इस नाली में रहता है और गन्ने की जड़ों के पास बिल्कुल करीब तने के पास नहीं ज बहुत तेजी से बढ़ती है गरने की मोटाई की अगर हम बात करते हैं मोटाई बहुत अच्छी इस वराइटी की इस वराइटी में जो कुछ तत्थ हैं ध्यान देने योग हैं कि बहुत सरे किसनवाई कहते हैं इसको अप्रैल में ही लगाना चाहिए नहीं आप इसको थ्रू बैग्यानिकों का ये सुझाव आया कि इसको किवर लेट लगाएं तभी अच्छा हो सकता है नहीं तो ये गरना गिर जाता है लेकिन ऐसा नहीं मेरे पास हजारों किसंग्या में प्लाट हैं जो बहुत अच्छे हैं अक्तूबर के महिने के महिने के फर्वरी के महिने के किस से 4800 से करें किसी इंता से करें चेजलर से करें ये落ए सी करें गर्णी की दूरी रहाइं साज़े 4-4 था की दूरी रखें कहां से सेंटर से सेंटर की। बहुत सारी किशन खाय पूषने लगते हैं क्या कि नारिष रखना strengthened सेंटर सेंटर रखना है अगर हो सकते तो आप दो बट का आगना बोय है सिंगल बट का ना वह करके दो बढ़का हुएं बुआए की घराई सिवल के चोटा दूसरे एक अगर उसमें थोड़ा बहुती बैलेंस भी रहा तो साय तो वराइटी नहीं किरेगी इतनी साफ्ट नहीं है लेकिन वराइटी साफ्ट है और आपको एक ची और बता दें जो वराइटी साफ्ट है वो बढ़ती वितेजिसे हैं इंटर नोट अगर लबी है तो वराइटी बढ़ेगी अगर वराइटी का आप देखिए जैसा इसका अगोला बहुत अच्छा है अगर अगोला अच्छा होगा तब गन्ना अपना भोजन बना पाएगा गन्नी की लंबाई बढ़ेगी मोटाई बढ़ेगी और नमबर आफ टिलर्स भी बढ़ आपको पता रहे हैं इनको अगर ध्यान रखें तो यह आपके लिए बहुत अच्छी वराइटी एक बर्दान की तरीके से साविस्ट हो सकती है जबकि 233 में रेट लगा हुआ है उस वराइटी को आपको रिप्लेस करना है तो एक ऐसी प्रजात आपके पास है जिसको थोड बजिंग भी ना हो और इस्प्लाटिंग भी ना हो अगर सूखी पत्यों को घोल करके पानी में और इसको बॉयल करके स्प्रेक देजा तब भी स्प्लाटिंग को रोका जा सकता है धन्यवाद जय हिंद जय भारत